Good morning dear student. Dear student, जिस जिस भी स्टूडेंट ने IFFCO ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिसशिप की फॉर्म को अप्लाई किया था, डियर स्टूडेंट उसकी ऑनलाइन टेस्ट की डेट आ चुकी है। तो आप सभी कृपया अपना ये डेट ऑफिशियल नहीं आई है, ये डेट सबके मेल पे इन्फॉर्मेशन किया गया है, तो कृपया आप सभी लोग जा करके अपने मेल को खोलें और मेन पे मेल पे खोल मेल को खोलने पे मेल पे एक सपोर्ट टाइप का ऐसे लोगो बन के आया होगा, आप सभी ध्यान से देखें, नहीं तो आप सब अपना भूल जाएंगे डेट, तो आपका पेपर छूट जाएगा। यहाँ सपोर्ट पे देखिए, इसे ऐसे ही लिख के आया होगा, तो सपोर्ट पे जा कर के मेल पे क्लिक करिए, जिससे आप अपना IFFCO इफ्को प्री टेस्ट का इन्फॉर्मेशन समझ सकेंगे, क्या है इन्फो, इसका क्या क्या डिटेल्स है, कैसे कैसे टेस्ट देना है, क्या क्या करना है, ये सारी डिटेल आपको मेल कर दी गई है। IFFCO ने ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश ना करके डायरेक्ट मेल कर दिया है, जिन भी कैंडिडेट ने IFFCO का IFFCO ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिस का फॉर्म भरा था। डियर स्टूडेंट, मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि जैसे मेरा देखिए, मेरा आया हुआ है, तो अब मैं अपना दिखाता हूँ आप सबको मेरे में क्या क्या आया हुआ है, तो इसको आप सभी लोग ध्यान से देखें। <clears throat> देखिए, इसमें आप ऊपर देख सकते हैं कि ये रिक्वेस्ट जो है आई है, ये आपका किसके लिए आई है, प्री ऑनलाइन टेस्ट के लिए आई हुई है। ये देखिए आपके मेल पे आया होगा, और ये ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिसशिप के लिए है 2022, IFFCO as per schedule URL। तो आप सभी यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद में आप ये देख सकते हैं डेट क्या क्या आई है, डेट क्या क्या है। तो प्री जो प्री ऑनलाइन का टेस्ट की डेट है जो डियर स्टूडेंट, वो आई है सत्रह से अट्ठारह नवंबर। ये दो दो डेटें हैं। जो आपका टेस्ट ड्यूरेशन टाइम होगा वो ऑनलाइन होगा, ग्यारह से पाँच के बीच में कभी भी आप टेस्ट दे सकते हैं, ग्यारह ए एम से पाँच पी एम, यानी सुबह ग्यारह बजे से शाम को पाँच बजे तक दे सकते हैं, जो प्री टेस्ट होगा। जो टेस्ट मॉक होगा, अब आपका क्या आता है dear student, actual test. Actual test आपको मैं बताऊं, एक्चुअल टेस्ट आपका बाईस नवंबर, एक्चुअल टेस्ट आपका बाईस नवंबर को रखा गया है, जो बाईस नवंबर को रखा गया है, और ये टेस्ट आपका पैंतालीस मिनट का होगा टोटल, देख सकते हैं, जो ग्यारह ए एम से ग्यारह पैंतालीस ए एम पे होगा, मतलब पैंतालीस मिनट के अंदर आपका ये टेस्ट खत्म हो जाएगा। तो आप सभी डियर स्टूडेंट इसको ध्यान से देखें कि आपको अपना मेल चेक करें, मेल पे सब जाके सपोर्ट चेक करें, नहीं तो आपका टेस्ट ये छूट जाएगा, जिसने भी जिस भी स्टूडेंट ने इस फॉर्म को डाला होगा ये सपोर्ट करके। और आप जाएंगे क्या क्या है सिलेबस, आपको login I D U R U R L दे दिया गया है, जिस पे आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। मातंगीनाथ त्रिपाठी, यहाँ पे देखिए जैसे मेरा आया है, ऐसे आपका भी आया होगा। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें यह है डियर स्टूडेंट, जो ग्रेजुएट इंजीनियर हैं उनके लिए यह है कि आपकी जो भी लैंग्वेज होगी, मोड, पेपर का मोड होगा वो इंग्लिश में ही होगा, आपका पेपर हिंदी में नहीं होगा। इसमें IFFCO ने साफ साफ बता दिया, this test this test will be in English language only. तो आप सब कृपया इस बात को ध्यान में रखते हुए चलें। और नेगेटिव मार्किंग होगी इसमें वन फोर्थ की।
तो आप सब इसको ध्यान में रखते हुए चलें कि पेपर आपका इंग्लिश में आएगा। दूसरी बात ये आपकी है कि टोटल जो क्वेश्चन होगा वन फिफ्टी क्वेश्चन होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होंगे वन फिफ्टी होंगे। और जो है प्रत्येक क्वेश्चन जो होगा वो आपका इसमें दिखाया गया है कि क्या क्या होगा और आपकी वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होगी, यहाँ से आप देख सकते हैं। इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मैं बताऊँ आपको अगर देखना चाहेंगे तो। There will be total में fifty multiple choice question of one marks each of the prelim test online online test. This test will be comprises of 100 MCQs which will be related to your subject. 50 MCQ general aptitude, यानी 50 क्वेश्चन जो होगा आपका वो किसका होगा, मैथ्स का होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल एप्टीट्यूड 50 question. The multiple choice question have negative marking. Negative marking आपकी मैंने पहले ही बता दी थी कि वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी ही रहेगी। उसके बाद आप देख सकते हैं कि क्या क्या है, जो एक्चुअल टेस्ट होगा आपका 45 मिनट का होगा, ये मैंने बता ही दिया आप सबको, तो आप सब इसको ध्यान दें। अच्छा, आप दूसरी बात, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो भी ग्रेजुएट इंजीनियर है उनके लिए कि जो आपका टेस्ट होगा वो विंडो सेवन से एबव का लैपटॉप होना चाहिए और गूगल का जो क्रोम वर्जन है वो सेवेंटी फाइव के अबव होना चाहिए। मोजिला फायरफॉक्स है तो सेवेंटी के ऊपर ही होना चाहिए। तो कृपया आप सब इसको ध्यान से रखें और इंटरनेट कनेक्टिविटी भी आपकी जो है अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो आप टेस्ट अच्छे से कंसिडर नहीं कर पाएंगे। ये सारा डिटेल दिया गया है। अगर ये आपकी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करेगा तो आपका टेस्ट जो है रन नहीं करेगा। तो कृपया आप सब अपने ये क्राइटेरिया देख लें। अगर आपको जिस भी स्टूडेंट को देखना है स्क्रीनशॉट ले सकता है, अच्छे से समझ सकता है। अगर और कोई प्रॉब्लम होगी तो आगे की वीडियो में अपडेट कर दी जाएगी। अभी तो फिलहाल यही आया है, ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिसशिप का टेस्ट का डेट आया है। जो टेस्ट आपका होना है वो दो डेट का दिया गया है। प्रीलिम्स का जो दिया गया है वो सत्रह का है और जो एक्चुअल टेस्ट होगा उसका वो बाईस नवंबर का है। जो ये होगा पैंता पंद्रह मिनट का होगा या पैंतालीस मिनट का होगा और टाइम आपको देख सकते हैं यहाँ से। Thank you dear student.